हेलो बच्चों, तो ये प्रश्नावली 7.3 का क्वेश्चन नंबर 19 है। बाकी सब जितने हमने क्वेश्चन किए हैं 18 तक उस उसका हमने वीडियो अपलोड कर दिया है अपने यूट्यूब चैनल पर। यदि आपको कोई समस्या हो 7.3 में तो आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अब 19 हल करते हैं। तो क्या करेंगे हल करने से पहले, तो सबसे पहले कि ये देखेंगे कि ये किसी का सूत्र बन रहा है कि नहीं, किसी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का सूत्र बन रहा है या नहीं। तो क्या है कि इसमें कहीं भी हमें ऐसा नहीं दिख रहा है कि किसी का सूत्र बन रहा है ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में। तो यहाँ पर यदि हम इसमें कॉस से गुणा कर दें और भाग कर दें तो काफ़ी कुछ मदद मिलेगी समाकलन करने में। तो चलिए कर कर देखते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका समाकलन, और इसमें ऊपर कॉस से गुणा करेंगे और नीचे कॉस से भाग देंगे। तो कॉस से गुणा और भाग देने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस फंक्शन पर, तो इसलिए हम क्या करेंगे कि गुणा और भाग कर देंगे। तो जब ऊपर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आपका कॉस एक्स बटे में यहाँ पर आपका आ जाएगा sine x into cos cube x है ना, तो नीचे एक कॉस आएगा तो आपका कॉस की पावर फोर एक्स हो जाएगी इंटू डी एक्स। तो cos x upon sine x क्या होता है, कॉट एक्स। आप जानते होंगे कि यदि कॉस एक्स बटे में साइन एक्स है तो इसे हम कॉट एक्स के नाम जानते हैं, और कॉट एक्स का उल्टा क्या होता है, कॉट एक्स, कॉट एक्स का उल्टा होता है वन अपान टेन एक्स। तो इन्हीं का यूज़ करेंगे हम, दो इन्हीं दो फार्मूलों का इसमें यूज़ करने वाले हैं। तो कॉस अपान साइन एक्स क्या हो जाएगा आपका कॉट एक्स, और कॉट एक्स का उल्टा हम क्या कर देंगे, वन अपान टेन एक्स लिख देंगे। तो चलिए लिख देंगे कि कॉस अपान साइन एक्स को हम एक लाइन बढ़ाई बढ़ाई देते हैं आप के लिए कि cos x into sine x आपका हो जाएगा कॉट एक्स इंटू, और जो आप ये भी जानते हो कि वन अपॉन कॉस एक्स होता है तो हम इसे सेक एक्स लिख सकते हैं। Okay, one upon cos x को हम सेक एक्स लिख सकते हैं, इसलिए अब one upon sec one upon cos की पावर फोर एक्स को हम सेक की पावर फोर एक्स भी लिख सकते हैं। और अभी हमने बताया था कि जो कॉट एक्स है इसे हम वन अपान टेन एक्स लिख सकते हैं, तो कॉट एक्स को हम one upon tan x into sec की पावर फोर एक्स, हम इसलिए इसे टेन में बदले हैं क्योंकि टेन और सेक का आपस में रिलेशन होता है, इसलिए हमने कॉट एक्स को भी टेन एक्स में बदल दिया है। इंटू में डी एक्स डी एक्स छूट रहा है तो आप इसको लास्ट में ऐड कर लीजिएगा या आप ऐड करते जाइएगा, क्योंकि हमारे पास उतना वक्त नहीं है, जल्दी जल्दी सॉल्व करना है, इसलिए थोड़ा जल्दी में छूट भी जाए तो आप अपने तरफ से इसे ऐड कर लीजिएगा। तो अब यहाँ पर आ जाएगा कि समाकलन सेक, जो सेक की पावर फोर एक्स है तो इसे हम सेक की पावर दो दो भाग में तोड़ लेंगे, तो सेक की power two x into sec की पावर टू एक्स बटे में आपका हो जाएगा Tan x into d x. तो चलते हैं नेक्स्ट पेज पर, क्योंकि हमने क्या किया यहाँ पर कि जो सेक की पावर फोर एक्स है इसे हम दो भागों में तोड़ लिए, सेक की power two x into sec की पावर टू एक्स और बटे में टेन एक्स का टेन एक्स लिख दिए इंटू डी एक्स। अब इसके आगे सॉल्व करते हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि sec square x into sec square x बटे में टेन एक्स। तो आप ये भी फार्मूला जानते होंगे कि sec square x equal to one plus tan square x होता है। ओके, आपने ये फार्मूला याद भी किया होगा और जानते होंगे कि sec square x equal to one plus tan square x होता है। तो चलिए एक एक सेक स्क्वायर एक्स की जगह पर हम इतना पुट करते हैं। तो यह जो समाकलन यहाँ पर लिख ले रहे हैं one plus tan square x into में sec square x into d x बटे में टेन एक्स। तो अब हम क्या करेंगे कि यदि t equal to tan x मान लेते हैं और टेन एक्स का अवकलन कर देंगे तो इतना ये फलन आ जाएगा। तो चलिए मानते हैं t equal to tan x मान लेते हैं और इसे एक्स के सापेक्ष जब हम टी इक्वल टू कोई भी फलन मानते हैं तो हम क्या करते हैं उसका अवकलन कर लेते हैं। तो इसका जब अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा आपका d t upon d x और टेन एक्स का अवकलन आप लोग जानते ही होंगे कि सेक स्क्वायर एक्स हो जाता है। तो डी टी की वैल्यू आपकी आ जाएगी sec square x into d x. Okay, तो जहाँ sec square x into d x की जगह पर हम डी टी लिखेंगे और जो आपका है टेन एक्स, टेन एक्स की जगह पर हम टी पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो जब हम यहाँ पर sec square x into d x की जगह पर क्या डी टी पुट करेंगे, अरे यहाँ पर देखिए sec square x into d x की जगह पर हम डी टी पुट करेंगे और वन प्लस जो ये टेन है टेन स्क्वायर एक्स की जगह पर टी स्क्वायर रख देंगे और ये जो टेन एक्स है इसके जगह पर हम टी पुट कर देंगे। तो चलिए करते हैं समाकलन वन प्लस टेन एक्स की जगह पर टी पुट करेंगे तो ये हो जाएगा t square into sec square into d x की जगह पर sec square into d x की जगह पर हम डी टी पुट कर देंगे इंटू में डी टी बटा में क्या हो जाएगा, बटा में आपका हो जाएगा ये टेन एक्स है ना, तो टेन एक्स का हम टी पुट कर देंगे। ओके, तो यहाँ पर आपका हो गया टेन एक्स। तो इसे हम सिंप्लीफाई कर कर लिखें तो इसे हम t plus one by t के रूप में लिख सकते हैं।
अपान डी टी इंटू में डी टी। क्या किया है हमने कि यदि आप वन अपान देखिए आप इसे टी से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, जब एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा कि टी का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, टी की स्क्वायर प्लस वन बटा में टी हो जाएगा, यही आ जाएगा सेम सेम। हमने इसलिए इस, इसका इस तरह से लिखा है कि यदि हम इनका समाकलन भी करें तो टी का आपका टी स्क्वायर बाई टू हो जाएगा और वन अपन जो टी है इसका हम करेंगे तो ये लॉग टी हो जाएगा। तो चलिए करते हैं समाकलन। तो जब हम इसका समाकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, t square by two plus में वन अपन टी का आप लोग जानते हैं कि क्या हो जाता है, लॉग टी मोड में प्लस सी। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर आप केवल आप यहाँ पर सिंपल से सिंपल तरीके से टी की वैल्यू रख देंगे, t equal to ten x, तो आपका जो है आंसर आ जाएगा। यहाँ पर जगह नहीं है फिर भी इस तरह यहाँ पर थोड़ा सा रफली कर कर दिखा दे रहा हूँ कि टी स्क्वायर बाई टू मतलब कि टेन का square x by two plus log में mod of ten x plus c, ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके।